योहारी सीजन के बाद करोना की तीसरी लेहर के मदेनजर प्रशासन ने एक बार फिर सावधानी के दौर पर युद्ध स्तर पर तैयारी शुरू कर दी है ऐसे में वैक्सीन की दोनों डोस के लिए सभी सतरों पर गदी बढ़ा दी गई है ताकि अधिक से अधिक लोगों को मुक्त परी संचुरन की अनुमती मिल जाए कुछ जगों पर पहले डोस की जरूरत है महानगरपालिका अधिक्त ने मंगुलवार से ब्रेक दचेर अभियान के तहट यहादेश जारी किया आदेश के नुसार विबिन प्रतिष्ठानों में काम करने वाले कर्मचारियों और वहां आने वाले सभी नागरेकों को बचाव के उपाई करने होंगे सभी जगों पर आकस्मिक जांच की जाएगी यदि कोई गरबडी पाई जाती है तो उसके खिलाब दंडात्म कारवाई भी होगी आदेश के नुसार धार्मिक स्थलों पर काम करने वाले सभी प्रभंदन और कर्मचारियों के अलाबा प्रवेश करने वाले नागरेकों को भी ?」 निवारक टीका करन की दो खुराके बूरी करनी होगी प्रवेश द्वार पर टीका करन प्रमान पत्र और फोटो पहचान पत्र प्रदर्शित करना आवशक होगा सामाजी कायोजनों, सभाओं, समेलनों, धार्मेक जलूसों, त्योहारों में भाग लेने वाले नागरेकों को भी टीका करन के दोनों चरन पूरे करने होगे सरकारी अर्द सरकारी और नीजी कारलेव समान सगटनों में काम करने वाले करमचारियों अधिकारियों 18 वर्ष से अधिकायू के सभी आंगतों को काम करने वालों सभी लोगों को दो या कम से कम पहली खुराक लेनी आवशक होगी सरकारी अर्दे सरकारी और नीजी स्वास्ता संस्थानों में काम करने वालों को वैक्सिन के दोनों डोस जरूरी होंगे वहीं भवन और अन्य निर्वान शेत्रों में काम करने वाले श्रमिकों के लिए कम से कम एक डोस अनिवारे कर दिया गया है आदेश के नुसार फोटो युक्त पहचान पत्र के साथ टीका करन प्रमान पत्र दिखाना होगा 18 साल से कम उम्र के लड़की और लड़कियों को अपनी उम्र का उचित प्रमान दिखाना होगा विशेश उप से नागपर माना कर पाले का द्वारा और चक निरिक्षन किया जाएगा आदेश में कहा गया है कि यदि कोई अनिमित्ता पाई जाती है तो दन्रात्मक कारवाई भी की जाएगी